अइला ह बारात करे आके हमसे बात करे, मांगे में मोबाइल नंबर लगातार हाथ धरे, कि गोरी फूल झड़ी बारू
पापा के पारी बाड़ू।
लगलू पसारे तू त पाख पियर फराक वाली। लोग हमको बोलता है ना कि आपका नाम पवन सिंह जी के साथ जोड़ा जा रहा है या पवन सिंह जी, मैं आपको बता दूं कभी कभी ना इन सब बातों पे ना मुझे इतनी खुशी महसूस होती है, पता है क्यों? क्योंकि वहां तक पहुंचना लोग के बस की बात नहीं है और वो हम लोग को अपने दिल में रखते हैं। काहे ला आइल बड़ा मिले हो, भीतर से मन हमर हिले हो, कि पकड़ई बात दुख बड़ी होई मोरी मैया। जाए निरोदैया आ जाई है भैया, जाए निरोदैया आ जाई है भैया, जाए निरोदैया। स्टार बनने के बाद लोग देखते हैं कि अरे ई बाप रे बाप, ई तो पवन सिंह के जोरे रहती है, सुन हिट भइल ह। उसके पीछे की लोग स्ट्रगल नहीं जानता है कि एक लड़की कितना स्ट्रगल की हुई। कि हमरा प्यार के बदला में बुला का दिल बाड़ू हो, कि तू जब दिल बाड़ू हो ता दगा दिल बाड़ू हो, कि तू जब दिल बाड़ू हो ता दगा दिल बाड़ू हो। पवन सिंह हूँ मैं, मुझे कोई दिक्कत नहीं, मैं तो कुछ भी गा दूंगा वो मिलियन क्रॉस हो जाएगा। लेकिन उनकी एक आदत है, वो हम क्योंकि हम लोग सामने से देखे हैं ना कि वो प्रियांशु सिंह जी को सामने बैठाएंगे, वो अपने अंदर जाएंगे और आप विश्वास नहीं करिएगा तीस बार रिटेक करना पड़े, लेकिन वो इंसान तीस बार रिटेक करेंगे और उस गाने को गाएंगे। वो कभी हारते कभी थकते नहीं है अपने गायकी से।
अभी हमारे साथ भोजपुरी की गायिका अनुपमा यादव है जो कि लगातार सुर्खियों में रहती हैं अपने गाने को लेके और अपने बोल्ड आवाज को लेके। अ, सबसे पहले आपके करियर की शुरुआत कब हुई थी?
आ, मैं गोरखपुर की रहने वाली हूँ, उत्तर प्रदेश की। और शुरू से ना हम स्कूल में आ, मेरी क्योंकि मेरा जो स्कूल था वो सरस्वती शिशु मंदिर था और मैं इंटरव्यूज़ में बोलती भी रहती हूँ, मैं शिशु मंदिर की छात्रा रही हूँ ट्वेल्थ तक। और वहाँ पे ना छोटी छोटी चीज़ों में जैसे कि वंदना हो गया, वंदे मातरम, भोजन मंत्र, तरह तरह की गायत्री मंत्र, ये सब स्कूल में ना सिखाया जाता था। तो यहाँ पे ऐसा नहीं है कि सब अलग अलग सुर में गा रहे, नहीं, सब एक साथ सुरीले होके गाते थे। तो ये जो हमारी शुरुआत हुई ना, ये मेरे स्कूल से ही शुरुआत हुई थी थोड़ा थोड़ा गाने की, क्योंकि मैं कभी कभी वंदना प्रमुख बन जाती थी, कभी कभी कुछ, कभी मॉनिटर बन जाती थी। तो क्योंकि पढ़ने में तो मैं ठीक ठाक ही थी, बस उसको ठाक ही बोलेंगे।
ठीक ठाक ही थी।
और फिफ्थ तक मैं बहुत तेज़ थी, फिफ्थ के बाद आते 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 फिर थोड़ा कम हो गया, क्योंकि ना थोड़ा सा गायकी में मेरी रुचि ज़्यादा बढ़ने लगी, तो इसके लिए कम होते चला गया और गायकी में ज़्यादा होते चला गया।
थोड़ा इंटरेस्ट कम हो गया।
तो पापा ने देखा कि मतलब गायकी कर रही है तो क्यों ना इसको कहीं ना कहीं हाँ तो कहीं ना कहीं गवाते हैं इसको।
चलो जहाँ जा रही वहीं ले चलते हैं।
तो मंदिर वंदिर में छोटा छोटा जो भजन वजन होता था उसमें बैठ के गाते थे। फिर कॉम्पिटिशन्स होते थे, जैसे पूर्वांचल महोत्सव हुआ, फिर उसके बाद वहाँ पे रोटरी क्लब का होता था एकल गायन प्रतियोगिता, उसमें ले गए। पहले तो खूब हारे,
मतलब स्ट्रगल बहुत करना पड़ा।
बहुत। वही तो बोल रहा हूँ ना कि स्टार बनने के बाद लोग देखते हैं कि अरे ई बाप रे बाप, ई तो पवन सिंह के जोरे रहती है, सुन हिट भइल ह। उसके पीछे की लोग स्ट्रगल नहीं जानता है कि एक लड़की कितना स्ट्रगल की हुई है। यही सब चीज़ें हम कॉम्पिटिशन्स बीट करते करते आज यहाँ पे आए।
लेकिन पवन सिंह से तारीफ भी आपको खूब मिलती है। आ, ऐसा वो आ, कहते हैं कि अनुपमा सिंह ऐसी गायिका है जो मंच पे टंच रहती हैं।
उनका जो कहना है ना, उनके जैसा मैंने बोला ना, उनके जैसा इंसान धरती पे अब दूसरा कोई नहीं हो सकता है।
अच्छा भोजपुरी में आपका सबसे पहला गाना कौन सा था?
भोजपुरी में मेरा एक मैंने गाया था, तब मेरे भाई नहीं हुआ था, मतलब छोटा सा भाई है मेरा, तो उसके लिए मैंने गाया था कि दिलवा के ललसा रख लो पकलसा।
दो लाइन।
<laughs> कि दिलवा के ललसा रखलो पे कलसा, काहे ना पुरवलु माई आई के, सुना हो देवी माई के ममता पैनी बाप के दुलरवा, प्यार नहीं मिलल हमके भाई के।
इसके बाद आपके घर में एक छोटा सा भाई आता है।
हाँ, एक साल बाद ये गाना मैंने 2017 लास्ट में गाया था। हाँ, और 2019 दिसंबर में मेरा भाई हुआ था। और बहुत क्यूट भाई है मेरा, 2019 में अभी पाँच साल का हुआ है, बहुत बहुत प्यारा है, तो मैंने उसी के लिए गाना गाया था।
मतलब एक एज डिफरेंट भी है, भाई एक छोटा सा घर में है, एक अलग माहौल रहता होगा।
बहुत बहुत भाई का वो मेरा बेटा ज़्यादा है, और बेटा छोड़िए वो बाप के जैसा रहता है, मतलब सबके ऊपर चढ़ा रहता है वो हमेशा। अभी घर जाएंगे तो आपसे कुछ नहीं पूछेगा, सिर्फ इतना पूछेगा क्या लाई हो मेरे लिए, नहीं लाई हो दो बाल दो। तो उसकी जो चीज़ें हैं ना, जैसे कि बचपना नज़र आता है। अब जैसे बचपन में हम लोग कितने शौक नहीं पूरे होते थे। आ,
जी, जो आपके शौक नहीं पूरे होते हैं, क्या अपने भाई को वो शौक पूरा करती हैं?
बिल्कुल सारी चीज़ें हैं, वो जिस पे हाथ रख दे बस वो खरीद देना है, ऐसा कोई बात नहीं है। मैं अपने लिए नहीं, मैं अपने परिवार के लिए जी रही हूँ अब, और कोई चीज़ नहीं है।
अ, भोजपुरी का आपका हिट गाना कौन सा रहा?
मेरा हिट गाना स्टेज पे तो था दिल ना लगे हाँ, और बाकी एल्बम में जिनको हम अपना गुरु मानते हैं, भगवान मानते हैं, पवन सिंह जी, उनके साथ आ, ले लो पुदीना। लोग हमको बोलता है ना कि आपका नाम पवन सिंह जी के साथ जोड़ा जा रहा है या पवन सिंह जी, मैं आपको बता दूं, कभी कभी ना इन सब बातों पे ना मुझे इतनी खुशी महसूस होती है, पता है क्यों? क्योंकि वहां तक पहुंचना लोग के बस की बात नहीं है, और वो हम लोग को अपने दिल में रखते हैं। उनको जो दिल से मानता है ना, वो उनको अपने दिल में रखते हैं। और हम बता बता दें, जितने लोग उनके अपोजिट है ना, आप भी उनके शरण में जाइए, वो अपने दिल में रखेंगे।
एक बार मिलके देखिए, जलवा रहेगा।
एक एक बार एक बार मिल के देखिए और आप खुद बोलेंगे कि तुम्हें अपना बना बैठे जो होगा देखा जाएगा।
अच्छा, पुदीना गाना का दो लाइन हो जाए जो लास्ट में आपने गाया था और काफी दिनों तक इंटरनेशनल ट्रेंडिंग में चला था।
या ये तो प्यार है उनका कि उन्होंने बहुत मेहनत करके मुझे गवाया था, और हम तो उम्मीद ही छोड़ देते कि अब अब नहीं होगा मेरे से, क्योंकि सामने पवन सिंह जी से मैं पहली बार मिली थी।
पहला गाना उनके साथ था,
हाँ, सामने बॉस बैठे थे और वो मुझे सामने से गवा रहे थे। मुझे अभी भी मैं नहीं गा पाती उनके सामने, अभी भी नहीं गा पाते हैं।
मतलब एक हिचक होगी अंदर से।
वो बाहर जाएंगे तब प्रियांशु भी हमसे गवाते हैं, प्रियांशु सिंह जी वो हमसे गवाएंगे, उसके बाद फिर हम सामने से गाते हैं। जब वो आते हैं फिर सुनेंगे, फिर कहेंगे ना ना ई करेक्शन में फिर से करेक्शन कर, और बेटा ही बोलते हैं हमको हमेशा, बेटा ई करेक्शन करो। तो उस गाने की लाइन था कि काहे आइल बड़ा मिले हो, भीतर से मन हमर हिले हो, कि पकड़ई बात दुख बड़ी होई मोरी मैया, जय निरदैया आ है भैया, जय निरदैया। यही था।
ये लास्ट लाइन गाना को एकदम वर्ल्ड फ़ेमस बना दिया।
जय निरदैया आ जाइए भैया। और ये गाना बहुत कम बजट का गाना था और इसको लक बोलिए या फिर ऐसा कुछ बोलिए कि ये गाना सच में बहुत लकी हुआ।
लगातार तीन महीने तक ट्रेंडिंग में था।
हम्म ये गाना बहुत लकी साबित हुआ और इससे ज़्यादा हम ये बोल सकते हैं कि उन्होंने मुझे इस काबिल समझा कि उन्होंने इस गाने में, वो किसी को भी गवा सकते थे, लेकिन उन्होंने मुझे इस काबिल समझा कि उन्होंने मुझसे ये गाना गवाया।
पिछले साल एक पियर फराक वाली आपका गाना आया, वो भी काफ़ी ट्रेंडिंग में रहा, हर एक शादी में वो गाना बजा।
हरी हरी ओढ़नी।
हाँ हरी हरी ओढ़नी भी बहुत ट्रेंडिंग में रहा।
बिल्कुल, बहुत सारे ऐसे गाने हैं जो अ, अभी उठ लाली वो वाला आया था ना कि ले आई जाके सौतीन बंगली ऐसे, ये भी गाना बहुत हिट रहा और बाकी बहुत सारे ऐसे गाने हैं जो सोशल मीडिया पे बहुत सारा रील बना और बहुत सारा प्यारा आशीर्वाद जनता उसको देती है।
पियर फराक वाली दो लाइन।
आज गाने ही सुन ले अइला बारात करे आके हमसे बात करे, मांगे में मोबाइल नंबर लगातार हाथ धरे, कि गोरी फूल झड़ी बाड़ू पापा के परी बाड़ू, अलग अलू पसारे तू त पाख पियर फराक वाली।
अच्छा उस गाने का प्रिपरेशन में कितने दिन लगा था?
मीन्स सिंगिंग में। सिंगिंग में मुझे एक दिन एक दिन में मुझे लगता है कि चार साढ़े पाँच घंटे अप्रोक्स।
मतलब पाँच घंटे में पूरा कंप्लीट हो जाता है गाना।
सिर्फ मेरी लाइन, सिर्फ मैं गाई थी पाँच घंटे में।
अच्छा।
और जैसे कि ना अ, सर की एक आदत है कि जब तक परफेक्ट वोकल नहीं मिलेगा तब तक वो मुझे गवाते ही रहते हैं।
मतलब परफेक्शन चाहिए काम में।
उनको सफाई चाहिए कि काम है, अगर जरा से भी हल्का फुल्का कहीं भी है तो फिर दोबारा जाके गाओ।
दोबारा स्टार्ट करो।
वो अगर लखनऊ भी रहेंगे या दिल्ली भी रहेंगे तो हमको फ़ोन कर देंगे ना ये ठीक नहीं लगा, फिर से जाके गाओ। अभी मैं आपको बता दूं, आरा बलिया छपरा वाला जो गाना हुआ था तो वो गाना मैंने पटना में गाया था, बट फिर उसके बाद ठीक नहीं लगा तो बोले काम करो टिकट भेज रहा हूँ तुम दिल्ली आओ। फिर टिकट भेजे दिल्ली गए, फिर वेब के स्टूडियो में, वेब म्यूजिक के स्टूडियो में फिर जाके उन्होंने गाना हमसे अपने सामने गवाया। फिर मैंने वो गाना सामने गाया, डर डर के फिर वो बाहर जा रहे थे, फिर आ रहे थे अंदर कि गा लिया गा लिया, फिर डर डर के फिर बोले कि अरे तुम क्यों डर रही हो, जैसे मंच पे गाती हो वैसी बोल्ड तरीके से गाओ। फिर मैंने गाया, फिर वो आ, आ, मतलब कि उनको अच्छा लगा। फिर उसके बाद अगले दिन फिर हम
मतलब पवन सिंह को अपने काम में परफेक्शन चाहिए।
परफेक्शन चाहिए, हाँ बिल्कुल। आ, उनका यही आदत ना सबसे अलग है, वो अपने भी अच्छा वो ये भी तो सोच सकते हैं कि मैं तो मेरा नाम मैं तो पवन सिंह हूँ, मैं मुझे कोई दिक्कत नहीं, मैं तो कुछ भी गा दूंगा वो मिलियन क्रॉस हो जाएगा, लेकिन उनकी एक आदत है वो हम क्योंकि हम लोग सामने से देखे हैं ना कि वो प्रियांशु सिंह जी को सामने बैठाएंगे, वो अपना अंदर जाएंगे और आप विश्वास नहीं करिएगा तीस बार रिटेक करना पड़े, लेकिन वो इंसान तीस बार रिटेक करेंगे और उस गाने को गाएंगे।
यही आदत आज उनको पावर, पावर स्टार बना के रखा है।
वो कभी हारते कभी थकते नहीं है अपने गायकी से, वो बार बार गाएंगे और कुछ परफेक्ट देने की कोशिश हमेशा करेंगे और यही चीज़ें हम लोग उनसे सीखते हैं।
कि कैसे वो मतलब इतना मेहनत करते हैं। दिन में मीटिंग किए वो, फिर शाम को रिकॉर्डिंग किए, फिर रात में शूटिंग भी था उनका। तो ये स्ट्रगल देख के ना मन में अच्छा एक, एक कहावत कही जाती है कि संगत से गुड़ आवत है, संगत से गुड़ जात। तो इंसान की जैसी संगत होती है ना, अब उनके जैसे वो जिस एनर्जी में काम कर रहे हैं आ, उनके पीछे सबसे बड़ा हाथ दीपक सिंह जी का। फिर उसके बाद अ, अ, ये क्या नाम है, विकी भैया हैं, संतोष भैया हैं। तो ये जो टीम वर्क कर रहे हैं ना लोग, ये अब का जो वर्क है ये सबसे अच्छा है। तो बिल्कुल एक परफेक्ट, बिल्कुल एक परफेक्ट टीम है।
मतलब एक टीम परफेक्ट चाहिए जो आपको आगे की तरफ पुश करे।
उनको देख के ना अब अपने अंदर ऊर्जा आती कि नहीं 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 हम लोग को भी ऐसे भाग भाग के, क्योंकि अभी तो वो थोड़ा सा उनका चुनावी माहौल भी चल रहा है, तो वो दिन में मीटिंग कर रहे हैं, दोपहर में गाना गा रहे हैं, शाम से शूटिंग स्टार्ट है, तो मतलब इतने सारे प्रेशर लेके और वो बंदा हमेशा हंसते रहते हैं। तो ये चीज़ें देख के ना मन में भी ऊर्जा होता है कि यार काश हम लोग भी ऐसे ही काम करें, भाग दौड़ के काम करें, लेकिन हम लोग से नहीं होता भाई, गुरु गुरु ही रहेंगे ऑलवेज। तो थोड़ा सा हम लोग को मेहनत करनी पड़ेगी। और हम लोग को हमेशा यही बोलते हैं, मेरे को तो हमेशा बोलते रहते कि सुन ना जिम जो ना, और दो दिन हम जिम जाके फिर बैठ जाते, कहते तोरा से ना होई, तू ना जिम कर पैबे, अच्छे से रहो, मेंटेन करके रहो। और वो हमेशा हमको बोलते रहते कि गायकी पे ध्यान दे। और मेरा जो रिश्ता है ना, आपसे मैंने बोला भी, मेरा जो रिश्ता है वो डांट डपट पे शुरू होता है और समझाने पे ख़त्म होता है। वो मुझे शुरुआत ही करते हैं डांटने से कि हई करता रे, हऊ करता रे, ऐसे मत कर, वैसे मत कर, एकदम एज अ गार्जियन जैसे मेरे मम्मी पापा समझाते हैं मुझे, मम्मी पापा कम, बॉस मुझे ज़्यादा समझाते हैं, और ऐसे मत करो, इस तरीके से रहो। तो कभी कभी डांटते हैं ना तो मैं रोने भी लगती हूँ, मेरी आदत है, हमको कोई जोर से डांट देगा ना तो हम रोने लगते हैं, मेरी आदत है शुरू से। तो हम रोने लगते, कहते देखो अब रो देलस, अब एक हम का डांटी, हम डटे में ना करो, जो जो। तो इस तरह से कह के वो हमको वहां से भगा देते हैं कि देखो रोने लगी तुरंत।
अच्छा, स्टेज पे आपका कौन सा गाना हिट रहा?
स्टेज पे दिल ना लगे।
दो लाइन हो जाए।
<laughs> फ्री में सारे गाने सुन लिए इन्होंने। हम्म, कि हमरा प्यार के बदला में बोला का दिल बाड़ू हो, कि तू जब दिल बाड़ू हो ता दगा दिल बाड़ू हो, कि तू जब दिल बाड़ू हो ता दगा दिल बाड़ू हो, कि दिल ना लगई हा फेरू जानी अइहा, कि अब जा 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 जान भूला जइहा। ये गाना अजीत हलचल जी ने लिखा और गाया है खेसारी लाल यादव भैया ने।
अ, और ये अभी अगर स्टेज शो पे आप जाती हैं तो ऑडियंस का कौन सा गाने का डिमांड होता है?
सबसे ज़्यादा इसी गाने की डिमांड होती है।
सबसे ज़्यादा इसी गाने का डिमांड
मुझे लगता है तीन साल हो गया इस गाने को, I think approx तीन साल हो गया, अभी भी नहीं, अभी भी गाना ही गाना है।
डिमांड कम होने का नाम नहीं ले रहा है।
और लोग हमें कमेंट करते हैं कि अब दिल ना लगैया छोड़ दीजिए, अब नया गाइए। मैं क्या करूँ, सामने पब्लिक है, अब वो हुटिंग करने लगती है कि दिल ना लगैया, दिल ना लगैया, तो मुझे तो गाना पड़ता है ना। बिल्कुल। और अ, मैं कोशिश करती हूँ सैड सॉन्ग कम गाऊँ, लेकिन पब्लिक की डिमांड होती है, सैड सॉन्ग स्पेशलिस्ट बना दिए लोग मुझे। अभी मैंने कुछ दिन पहले गाया था, वो भी ट्रेंड करा था इंस्टाग्राम पे, अ, कि समझे ना पानी ताहर असली इरादा, कि रूपवा के जाल में धरा गई नी दादा। एक स्टेज पे मैं गई थी, मैंने कल्लू जी, मेरे बहुत ही अच्छे दोस्त हैं कल्लू जी, उनके साथ मैंने गाया था कि अखिया तहरे ही रहिया ताके गईलू कैसान रोग धरा के, ई मिलनवा मान तड़पे छन छन दिल हमार लागे कहीं ना, ओ साथी रे तेरे बिना भी क्या जीना। ये गाना आशु बाबा ने मेरे बर्थडे के दिन पोस्ट किया था। हैप्पी बर्थडे, मुझे बुचिया बोलते हैं, बहनी बोलते हैं, हैप्पी बर्थडे बुचिया करके पोस्ट किया था। ये गाना ट्रेंड कर रहा था, ये स्टेज शो मेरा ट्रेंड कर रहा था इंस्टाग्राम पे। तो ये छोटी छोटी क्लिप्स भी ना स्टेज से मेरी वायरल होती रहती हैं, तो ये भी बहुत सारा आशीर्वाद है उनका।
लगातार अनुपमा यादव अपने गाना को लेकर ट्रेंडिंग में रहती हैं, स्टेज शो को लेकर ट्रेंडिंग में रहती हैं और सीखती खास करके पवन सिंह से हैं।
बिल्कुल।
खेसारी लाल यादव के बारे में क्या विचार रखती हैं?
आ, वो मेरे वो भी मेरे गार्जियन हैं और उनसे इतना ज़्यादा मेरा मुलाकात नहीं होता है क्योंकि आ, मुझे लगता है कि आज तक मैंने उनके साथ एक ही शो किया है, वो भी हाजीपुर तरफ शो था, मैंने बस उनके साथ एक ही एक ही दो शो किया है। तो उनसे अभी उतना पर्सनल बाउंडिंग उनसे उतनी अच्छी नहीं हो पाती है मेरी। क्यों नहीं हो पाती? क्योंकि भैया को भी टाइम नहीं होता होगा या वो भी अपने काम में रहते होंगे और स्टेज कम वगैरह कम भी करते हैं वो एल्बम। एल्बम में तो भी हम पिछले साल भी होली में दिखे थे, ताला जीजा जी हो लागे पाला जीजा जी कि तारा खीसी मारब लहंगा में ताला जीजा जी। तो भैया उनके साथ भी मेरे गाने आते रहते हैं। बस यही है कि स्टेज पर हम लोग कम दिखते हैं तो थोड़ा सा उनसे कम मुलाकात मेरी हो पाती है, लेकिन जो मेरे लिए है तो उसके लिए मैं आजीवन हूँ, चाहे वो आलोक कुमार जी हों या फिर मोहन राठौर भैया हों, कई सारे लोग ऐसे जिनके साथ मैं लगातार मंच करती हूँ, तो वो मेरे लिए आजीवन है। मैं भूलने वाला काम नहीं करती हूँ कि एक बार काम करने के बाद मैं बोल दूँ कि नहीं नहीं मैं नहीं नहीं, नहीं मैं उनको जानती हूँ, मैंने उनके साथ काम किया है, उन्होंने मेरे साथ मंच साझा किया, तो मैं उनको एकदम जानती हूँ।
अच्छा, होली आने वाला है, इस बार दर्शकों के लिए कोई धमाल होने वाला है क्या होली में?
बिल्कुल, मेरे ऑफिशियल चैनल से दो गाने आएंगे और एक मेरा और चैनल है अपूर्व एंटरटेनमेंट, उसमें से आएगा। इस बार दर्शकों की विशेष डिमांड पे सैड होली लेके आ रहे हैं हम।
अच्छा, होली में सैड सॉन्ग मतलब कुछ नया करने का ट्राई किया है।
या तो उसको लोगों ने बोला कि अब सभी सभी सैड गा रहे हैं, तो जैसे कि मैंने अभी एल्बम, अब लोगों के देख रहे होंगे लगातार एल्बम आ रहे हैं, आ, सभी लोग लगातार काम कर रहे हैं, तो मैं ना थोड़ा सा अभी अपने पूछा ना डिप्रेस डिप्रेस थी, तो मैं तो काम मैंने बंद कर दिया था। मैं एकदम उस चीज़ से ना, कहते हैं ना कि थोड़ा दिन के लिए मैंने ब्रेक ले लिया था कि मैं अभी कोई काम नहीं करूँगी। तो फिर से, लेकिन फिर से होली है और दर्शकों की भी डिमांड है, मेरे कुछ भाइयों की भी डिमांड है कि इस बार सैड होली एक होनी चाहिए। तो मैंने कहा चलो पहली बार सैड होली हम गाएंगे तो चलो गाते हैं सैड होली। और मैटर भी बहुत अच्छा है, आर आर पंकज भैया ने लिखा है और बहुत मज़ा आने वाला है उस गाने में।
होली के लिए तैयार रहिए, क्योंकि अनुपमा यादव का इस बार होली में नया धमाल आने वाला है सैड सॉन्ग के साथ। कुछ नया करने का ट्राई किया है और खास करके ऑडियंस के डिमांड पे, ऑडियंस का डिमांड था कि इस बार होली में कुछ सैड सॉन्ग लाया जाए और सीखती पवन सिंह से है, उनको देख के अपने गाने में परफेक्शन लाती हैं, गुरु मानती हैं और अपने करियर का शुरुआत 2017 में की थी अपने भाई के लिए एक देवी गीत गा के। उसके बाद इनके घर में किलकारी गूंजती है, छोटा भाई आता है। आई खबरों के लिए बने रहें। जय हिंद।